सब्सक्राइब अभी आपको बेसिक HTML बताने का इंटेंट या अब्जेक्टिव यह था के मुविंग फॉवर्ड जब हम कुछ कॉंसेप्ट्स डिस्कॉस करेंगे तो उस वकत हमें बेसिकली यह चीज सोड़ी देखनी है कि कुछ कीवर्ड मैं यूज करूंगा लाइक मेटाटेग क्या होता है टाइटल क्या होता है तो वह आपको बिल्कुल यू बिल्कुल कोई नई चीज ना लगे असल इंटेंट यह था कि यहां तक पहुझना था कि सर्च इंजिन अप्टिमाइजेशन क्या चीज है तो पहले सि या मेरी एक वेब साइिट है किसी भी टेकनोलोजी में बनी हुई है सर्च इंजिनेň प्रोरण को टेकनोलोजी से कोई घरज नहीं है सर्च इंजिनेशन का अबजेक्टिव यह कि कोई भी वेबसाइट है वो सरच इंजन में हारई रैंग पे आनी चाहिए मतलब इसका यह है कि जब भी कोई end user कोई keyword search करता है और मेरी website उस keyword को match करती है तो मेरी website search में उपर आनी चाहिए यानि जो उसकी ranking है जो हमने page rank discuss किया साइस से पहले page ranking जो है वो जितनी उपर आएगी उतना chance ही होगा कि मेरी website के potential clients ज्यादा होंगे मतलब यह है कि search engine का काम आप यह समझें कोई special coding नहीं है यानि इसका काम सिर्फ यह है कि यह different technique का combination है जो different techniques है वो combination इस दीज का है कि जो website की ranking है उसको enhance करना है और कोई इसके लावा goal नहीं है मतलब यह कि हम इसमें कोई नहीं programming language ही पढ़ने लगे हम सरफ यह देखेंगे कुछ techniques हैं जिससे website की ranking enhance होती है वो different techniques का यह combination है अब यह सुनने में बहुत simple लगता है it's sound very easy या बहुत असान लगता है लेकिन जो इसकी जो एक चीज़ बोलते है न devil is in the details मतलब जितना ही असान लगता है उतना ही actually है नहीं reason reason है reason है there is billions of website जो के internet में मौझूद है और ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता कि हर website का बिल्कुल unique content हो ऐसा नहीं होता या हर website को यह बिल्कुल नया idea हमें हमें बता रही है ऐसा नहीं होता मतलब यह कि बहुत ज़ादा competition है बहुत ज़ादा competition है और users जो है वो ही है जो browser या जो internet के उपर browsing कर रहे है वो भी बहुत ज़ादा है लेकिन उनके मुकाबले में जो websites है वो बहुत ज़ादा है और duplication बहुत ज़ादा है यानि असान लफ़ों में कि let's suppose अगर मुझे bikes का shock है तो अब ऐसा नहीं है कि दुन्या में bike से related एक यह website है millions of website होंगी तो उन millions of website में आपकी जो ranking है वो search में जितनी improve हो सके ये basically search engine optimization इन तमाम techniques को use करती है तो जो इसके इने main main techniques है वो improve keywords है back linking है यह हम discuss करते हैं back linking क्या चीज़ है content जो है content याद रखें किसी भी website के अंदर ये की होता है यानि अगर आपने search engine optimization के अंदर या search engine के अंदर जो page की ranking होती है SERP एक चीज़ होता है search engine page ranking वो अगर आपने improve करनी है असानल रफजों में कि मैंने अगर motorcycle या motorbike को search किया या heavy bike को search किया Google पे तो जितनी मेरी particular website search में उपर आएगी उन techniques का नाम है search engine optimization nothing more, nothing less तो इसको अपने दमाग में बहुत ज़़दा complication नहीं लेके आनी बहुत ज़़दा complicate नहीं करना सिरफ इसके अंदर different techniques है जो हम लोग apply करते हैं मतलब आप यूं समझें कि जिसना हमने shopping cart setup किया था तो हमने magento को explore किया था हमने pressure shop देखा था मतलब ये कोई नई programming language नहीं है ये कोई नया tool नहीं है ये existing चीजों यानि जो HTML हमने अभी देखिए basic उसकी optimization है basically तो nothing new in it but it is a better utilized यानि existing जो चीजें हमारे पास उनको हम बेतर तरीके से या एक organized तरीके से use करने के different techniques हम discuss करेंगे करेंगे चरीके से